हाई वेलकम टू माई चैनल दुनिया देखो विद सनी अभी मैं अजंता केप्स से निकल रहा हूँ एलोरा केप्स के लिए चलिए आपको ले चलते हैं एलोरा केप्स के सफर पर तो बने रहिए दुनिया देखो विद सनी के साथ चलिए चलते हैं पीछे आप यह बस देख रहे होंगे यह बस अजन्ता केप से आगे हाइवे तक ले जाएगी इसका भारा सिर्फ पचीस रुपया है नौनेसी का उधर से एसी से मैं आया था उसका भारा तीस रुपया है और हाइवे पे फिर मुझे बस मिल जाएगा इलोरा केप के लिए चल आते हैं यह बस अजन्ता केप से पांच मिनिट के डिस्टेंस पर हम लोगों को छोड़ देता है हाइवे के पास और यहां से बगल में हाइवे है वहाँ पैदल ही जाना होगा अगर आप लोगों ने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है अजन्ता केप का तो उस वीडियो को देखें उसका लिंक मैं दे दूंगा यह देखें थोरा सा वाक करने के बाद मैं पहुच गया यह हाइवे है यही से बस मिलेगा मुझे एलोरा केप के लिए मुझे थोरा करना होगा यहां बस का यह देखें बस आया कि पुलंबरी जाना कि पुलंबरी पहुंच चुके हैं एलोरा केप्स बस ने छोड़ दिया मुझको अभी यह है इंट्री एलोरा केप्स के लिए सवा पांच हो गया है छे वजे बंद हो जाता है इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी करना होगा टिकट लेते हैं इंडियन सिटीजन के लिए 40 और 400 के लिए 600 मैं आचुका हूँ एलोरा केप्स मेरे सामने है अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है अजंता केप्स का तो वो वीडियो जरूर देखें चैनल पे है मैं लिंक दे दूँगा सामने है एलोरा केप्स वर्ल्ड हेडिटेस साइट हैं ये ये इस इस एलोरा केप्स ये देखिये क्या खुबसूरती है जरूर आईए घुमने ये सब जगा वर्ल एडिटेस साइट है ये देखने लाए इक चीज होता है यह देखिए खुबसूरती इस जगा का यह देखिए एलोरा केप्स अंदर से नजारा ब्यूटीफूल इस एलोरा केप्स दुनिया देखो भी सनी पहुच चुका है एलोरा केप्स आप लोगों के लिए यह सांदार नजारा मेरे चैनल पर देखिए यह 1500 से 2000 साल पहले का यह सब बनाया गया गुफा है पहार को काटके उस समय के लोगों ने बनाया था क्या सांदार नजारा है देखिए क्या करिस्मा किया था उन लोगों ने ब्यूटीफूल इसके अंदर भी जा सकते हैं भी चलेंगे पहले आपको सा देख लीजिए चारो तरप का एक बार राउंड लगा देते हैं दिस इस रियली अमेजिंग इस ब्यूटीफूल प्लेस आप लोगों को आना चाहिए यह नहीं कि वीडियो में देख लिए तो बस हो गया यहां विजिट कीजिए अपने आखों से देखिए उसका मजा वह मजा नहीं आ सकता है खुबसूर्ती उस जमाने में लोगों ने क्या-क्या नकासी किया था इस इस रियली ब्यूटिफूल वाव दुनिया देखो विट्सनी पर यह नजारा एलोरा केप से यह पहार के अंदर बनाया गया गुवा यह चारों तरफ से व्यू था अब आपको अंदर लेके चलते हैं ब्यूटिफूल यह सब पहार को नकासी करके बनाया गया है वो भी आज नहीं पंदरा सौ साल से दोहजार साल पहले के बात है यह सुचिए उस समय के लोगों ने यह बनाया था इमेजिन करके देखिए यहां फॉर्णर्स लोग बहुत आते हैं यह सब देखने हिस्ट्री लवर के लिए तो यह जन्नत है सब आते हैं सब पहुशते हैं देके चलते हैं आपको अंदर का नजहरा दिखाते हैं एलोरा केप्स ओनली ओन दुनिया देखो विट सनी यह देखिए उपर से नजहरा एलोरा केप्स का देखिए पहाड के अंदर कितना सारा गुफा है चारो तरफ ब्यूटिफूल इस ओके चलिए यह है नजहरा एलोरा केप से अब चलते हैं अंदर यह टेंपल है एलोरा केप के अंदर का देख लीजिए कितना बड़ा हॉल बना हुआ है पहार को काट के बनाया गया है यह देखिए उस जमाने में यह सिवलिंग बनाया गया था एलोरा केप्स के अंदर है और यह उपर का नकासी देखिए क्या खुबसूरत नजारा है ब्यूटिफूल यह नजारा सिर्फ और सिर्फ दुनिया देखोवित सनी पर सब्सक्राइब करें दुनिया देखोवित सनी को ऐसे सांदार नजारों के लिए अब चलिए बाहर चलते हैं यह देखिए पीलर्स को तो नाइस यह देखिए नंदी है यह वाव मतलब इतना साल पहले संकर भगवान का सिबलिंग और नंदी सब कुछ मौझूद था यह देखिए चारों तरब से दिखा दिया मैंने वह सब भी आप देख सकते हैं जाने की इजाज़त नहीं है अंदर वह सब भी गुफा है जहां जहां जाने का इजाज़त था मैंने दिखा दिया चलिए अब यहां से चलते हैं यह नजारा के सामने से आये हैं यह बालकनी है और इस साइड का एडिया भी देख पीजिए यह था नजारा इलोरा केप से ओली ओन दुनिया देखो विज जनी चलिए अब आप से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाई बाई